कि मित्रों जब आप गाई खरीब लेते हो और उसके बाद में आप ट्रांस्पोर्ट से लेगे जाते हो या strike से लेँदो कि ट्रक में लेजा हो चोटी ओइर दिग कीकड के अंदर ले जा रहे हो और राजस्थान है राजस्थानस से अदर स्ट्ड लेजा की साथ दिकारी है यानि गवर्मेंट डॉक्टर होता सीनियर लेवल का उसका एक जो गाई का फिटनेस सर्टिपिकेट या जितनी भी गाई आप खरी तो उनका फिटनेस सर्टिपिकेट आपके पास होना और उसी वियार पर कोई भी ट्रांसपोर्टर है या गाड़ी वाला है तो वो आपको गाई है गोवन्स है वो आपको ले जाने के लिए हां करेगा अगर वो सर्टिपिकेट आपके पास नहीं है और उस परिस्टिपिकेट में वो आपको उसको मना करना ही चाहिए अगर उसने उसको ये पता नहीं है उसने आपके साथ गया तो उसकी भी गाड़ क्योंकि आपके पास कोई वैद सर्टिफिकेट नहीं है गाई को परिवन कर लेकर जाने का और दूसरी बात अधर इस्टेट में लेकर जा ID, जो भी जैसे ड्राइवर है या पिर जो साथ में है, उनका इस्थान है, कहा से कहा आप लेके जा रहे हो आप आप आपका रूट चार्ट है, वो भी लिखा हुआ होता है, और कहां के जैसे मेचने वाला कौन है और क्रीदने वाला कौन है sécurité है, और उसके अलावा साथ में नियम ये भी है, कि अगर आप लेके जा रहे हो तो साथ में एक समय का कम से कम आपके पास पानी होना चाहिए जितने आपके पास गोवन से उनको पिलाने के लिए यह मतलब आपके अंदर को ऐसा storage tank या जरीकिन में पानी भी होना चाहिए उनको बालती वगरे पिलाने के लिए और आपको यातरा में लगने वाला जैसे अगर दो दिन लगता है या एक दिन लगता है तो उतना चारा भी होना जरूरी है और अगर कोई आप pregnant guy लेके जा रहे ह और pregnancy का वो situation बनी हुई है कि उसका last मैना है और किसी भी समय वो बच्चा दे सकती है तो ऐसी परिष्टितियों में उसको अलग जो adult govans है जो जवान govans है उनके साथ में नहीं लेके जा सकते हैं उसके लिए अलग से आपको लेके जाना पड़ेगा ताकि उसको चोट न लेके जा रहे हो लोडिंग ट्रक है या मिनी ट्रक है पिकप गाड़ी है उसमें अगर आप लेके जा रहे हो तो उसके भी नियम है आप जैसे वरसात का मौसम है गर्मी का है सरदी का है तो आप जैसे उपर से गाड़ी कवर कर सकते हो लेकिन गाड़ी पूरी तरसे पैक नह से जा सके और वैसे ताज कल यह ट्रॉली वाली तो यह एक नियम और भी है यह समश्यात है हलाकि नहीं आती कि ट्रॉली जैसे मतलब जो गाई है उस कम से कमनी एक और सव मिटर के बीच में बेरियर लगे होने चाहिए दो जगे पर ताकि ऐसा नहीं हो कि गाई या आपका बुल है या गोवन्स है वो ऐसी कोई चेस्टा करें कि कूद के ट्रॉली से बाहर निकल जाए तो हलाकि ट्रॉली के जो फटे होते साइडों के और आगे पिछे के तो आजकल इतने हाइट में होते कि उनको कूदना आसान नहीं होता तो वह कोई समसिया नहीं होती है और दूसरी जो फर्स पे है उसका भी नियमे मित्रों कि उसके उपर आप या तो लकडी के फटे या फिर पुआल चारा या मिट्टी प्रक ने जिया चाहिकी साथी कारी ने या जहां से आपने सर्टिपिकेट या परमिट लिया है तो उसके साथ में यह भी चेकिंग किया जाएगा कि कम से कम बारा गंटे पहले जो आपके गाई है उसका एक्जामिन किया गया और वो ट्रेवल के लिए फिट है उसका भी उस स्टेड बॉक्स भी किनी कारणों वस अगर रास्ते में यात्रा के दोरानगर गाई को चोट लगती है तो आपके पास स्टेड बॉक्स भी होना मस्ट है और यह सब आपको मोशली क्या होता है कि अगर आप लोंग ट्रेवल लेके जा रहे हो गायों को तो उस समय आपको जरू पहुते हैं तो उसमें क्या है कि फिर आपके खिलाब जो एनमल कृल्टी एक्ट में है वह कारवाई की जा सकती है जब भी आप जैसे गाये या गाये लेके जारे हो तो साथ में driver के अलावाए एक attendant होना बहुत जरूरी है ये भी जो animal cruelty act है उसमें clearly mention है ताकि रास्ते में कभी भी जैसे कोई कुछ emergency situation आ जाए तो गायों की देखबाल कर सके और साथ में आपके पास में रसी और गायों को बांधने के लिए वो भी होनी जरूरी है और साथ में ल और हमेंसा मित्र इस बात का विश्यस दोर पर ध्यान रखे इवन कानुनों में भी यह mention है और अगर आप देखेंगे तो यह भी है कि हमेंसा जो moving direction होता है यानि कि जिस साइड में driver है तो front side में जो आपकी गायी का मूँ होना चाहिए कई बार क्या करते कई लोग आमने सामन क्योंकि कम उनको लगता है कि हम इस पेस बचा लेंगे और यह गायी जादा आजाएगी तो फिर animal cruelty act में आ जाता है तो ऐसा आप कता ही ने करें और दूसरी बात यह है कि मित्रों के अगर आप train में जो भारती रेलवे है वो भी animals और पसूप की transportation की शुविदा देता है हम मे मेरे वीडियो कैसे लगते है अगर अच्छे लगते है तो जरूर लाइक कीजिए और जो नए वीवर से अपली चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले धन्यवाद मित्रों जाए गोमाद